नमस्कार, आप आ गए हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आज के इस वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन। तो शुरू करते हैं। प्रमुख जनसंचार माध्यम क्या है? देखिए, जनसंचार माध्यम कहने का मतलब हुआ मास कम्युनिकेशन का जो मीडिया है वो क्या है। तो नॉर्मली मास कम्युनिकेशन का जो मीडिया है उसे हम लोग सबसे पहले जानते हैं प्रिंट मीडिया के रूप में। इसे मुद्रित माध्यम भी कहते हैं। इसके अंतर्गत अखबार, किताबें, पत्रिकाएं आदि आती हैं। उसके बाद जो सेकंड मोस्ट पॉपुलर है वो है टीवी, टेलीविज़न, तीसरा है रेडियो और चौथा आज के युग का सबसे फास्टेस्ट कम्युनिकेशन माध्यम इंटरनेट। तो हम लोग अब इन सभी जनसंचार माध्यम पर विस्तार से चर्चा करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग आते हैं प्रिंट मीडिया पर। प्रिंट मीडिया जिसे मुद्रित माध्यम भी कहते हैं, इसके बहुत सारे रूप हैं। जैसे इसके प्रकार के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, इतिहास के बारे में, प्रिंटिंग प्रेस जिसे हिंदी में छापाखाना कहते हैं उसके बारे में, लेखन शैली, भाषा और इसकी खूबी खामी अर्थात इसके मेरिट पॉइंट्स और डिमेरिट पॉइंट्स, इन सभी पर हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं इसके प्रकार पर। देखिए, जो मुद्रित माध्यम है उसके निम्नलिखित तीन प्रकार जो मोस्ट पॉपुलर हैं वो है समाचार पत्र, इसे अंग्रेजी में न्यूज़पेपर कहते हैं, पत्रिकाएं जिसे हम लोग मैगजीन वगैरह कहते हैं, और किताबें, पुस्तकें। ये सब प्रिंट मीडिया में आपको मिलता है और इसकी खास बात ये होती है कि आपको कम दाम में उपलब्ध हो जाता है। अब हम लोग आते हैं प्रिंट मीडिया के इतिहास पर। देखिए, अगर हम लोगों से कभी किसी ने पूछ लिया या क्लास ट्वेल्थ की परीक्षाओं में अधिकतर ये सवाल पूछ लिया जाता है कि हिंदी का पहला न्यूज़पेपर जो भारत में प्रकाशित हुआ वो कौन सा था, तो आप लिखिएगा 1826 ईस्वी में कोलकाता से पंडित जुगल किशोर शुक्ला ने उदंत मार्तंड, यहाँ देख लीजिए उदंत मार्तंड आप इस तरीके से लिखिएगा, उदंत मार्तंड नाम का साप्ताहिक अर्थात वीकली न्यूज़पेपर प्रकाशित करना शुरू किया था। उदंत मार्तंड, उदंत मार्तंड का मतलब होता है उगता हुआ सूर्य, उगता सूर्य या बाल सूर्य, बाल सूर्य अर्थात बच्चा सूर्य, ठीक है, ओके। अगर ये सवाल आता है कि भारत में पत्रकारिता की शुरुआत कब से हुई, तो आपका उत्तर होगा भारत में पत्रकारिता की शुरुआत 1780 ईस्वी में जेम्स ऑगस्ट हिक्की के द्वारा बंगाल गजट से हुई। ये देख सकते हैं, हिक्कीज बंगाल गजट। कभी-कभी ये सवाल भी पूछ लिया जाता है कि आज़ादी से पहले कुछ पत्रकारों के नाम बताइए। तो देखिए, आज़ादी से पहले जो बहुत ही पॉपुलर पत्रकार थे वो थे गणेश शंकर विद्यार्थी, राम वृक्ष वेणीपुरी, बाल मुकुंद गुप्त, शिव पूजन सहाय इत्यादि। और स्वतंत्रता से पूर्व, आज़ादी से पूर्व जो कुछ प्रमुख समाचार पत्र थे उसमें केसरी, हिंदुस्तान, सरस्वती, हंस, कर्मवीर, प्रताप, आज, ये सब समाचार पत्रों का नाम शुमार है। अब आते हैं हम लोग छापा खाना पर, प्रिंटिंग प्रेस। देखिए, इससे जुड़ा हुआ सवाल भी आता है कि सर्वप्रथम छापे खाने का आविष्कार किसने और कहाँ किया। तो देखिए, जोनिस गुटेनबर्ग नाम के एक इंसान थे जो ये हैं, इन्होंने जर्मनी में सबसे पहले छापा खाना या प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया। और जहाँ तक भारत में छापा खाने की आविष्कार की बात है तो 1556 ईस्वी में गोवा में छापे खाने का आविष्कार हुआ था, 1556। और सबसे पहले मिशनरीज ने कुछ धार्मिक पुस्तकें ही छापी थी। अब हम लोग आ जाते हैं लेखन शैली पर। देखिए, समाचार लेखन की सबसे प्रसिद्ध शैली कहलाती है या स्टाइल कहलाती है उल्टा पिरामिड शैली। इसे अंग्रेजी में इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इसे उल्टा पिरामिड शैली क्यों कहते हैं। इस पर एक विस्तृत वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ इसमें जो मुख्य बातें हैं वो पुनः एक बार बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। देखिए, उल्टा पिरामिड शैली में जैसे मान लीजिए पिरामिड इस तरीके से होता है, तो पिरामिड की नींव, बुनियाद या फाउंडेशन यहाँ है, ये पिरामिड का मुख्य अंग है जिसकी वजह से ये ऊपर का हिस्सा तना खड़ा है, ठीक है। इसको हम लोग उल्टा कर देते हैं और मुख्य बातों को ऊपर लेकर आ जाते हैं, जैसे क्या, कौन, कब, कहाँ। समाचार के पहले कुछ पंक्तियों को पढ़ने के बाद ही हम लोगों को उस घटना की लगभग लगभग जानकारी प्राप्त हो जाती है, उसे ही हम लोग समाचार का मुखड़ा कहते हैं और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बातें होती हैं। उसके बाद कैसे और क्यों, जिसे हम लोग बॉडी के रूप में कहते हैं, इसमें कुछ कम महत्वपूर्ण बात रहती है और अंतिम में तथ्य या स्रोत रहता है जिसे हम लोग समापन कहते हैं, इसमें सबसे कम महत्वपूर्ण बातें रहती हैं। तो कुल मिलाकर कहने का उद्देश्य ये होता है कि अगर कोई शख्स बहुत ही बिजी है और वो न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, तो अगर वो पूरा न्यूज़ नहीं भी पढ़ता है तो समाचार के पहले, दूसरे और तीसरे लाइन को पढ़ने के बाद उसे क्या, कौन, कहाँ, कब, कैसे, क्यों का पता चल जाता है।
और उसे ही हम लोग कहते हैं मुखड़ा। इसे कभी-कभी इंट्रो के नाम से भी जानते हैं और कभी-कभी लीड के नाम से भी जानते हैं। अगर सवाल आता है कि इंट्रो क्या होता है, लीड क्या होता है या मुखड़ा क्या होता है, तो आप, आपका उत्तर होना चाहिए समाचार के पहले कुछ पंक्तियों को पढ़ने के बाद जब हम लोगों को समाचार के सभी मुख्य बिंदुओं या छह ककार का ज्ञान हो जाता है तो उसे हम लोग समाचार का इंट्रो, लीड या मुखड़ा कहते हैं। और उल्टा पिरामिड शैली को कितने भागों में बांटा जाता है? तो एक, दो, तीन, मुखड़ा, बॉडी और समापन। अच्छा, ये छह ककार क्या है? देखिए, एक अंग्रेज पत्रकार थे कपलिंग, उसने ये छह ककार का सिद्धांत सामने रखा और उनके हिसाब से अगर हम लोग छह ककार, जिसे five W and one H कहते हैं, इसको अगर हम लोग किसी भी समाचार में इंक्लूड करते हैं तो वह समाचार अपने आप में संपूर्ण बन जाता है। और ये फाइव डब्ल्यू वन एच ही हिंदी में छह ककार कहे जाते हैं, जो है क्या, कौन, कहाँ, कब, कैसे और क्यों। अब लेखन शैली में एक बात और ध्यान देने वाली है कि सीमित शब्द। देखिए, इसमें क्या होता है ना, प्रिंट मीडिया में सीमित शब्द में ही घटनाओं का वर्णन होता है, क्योंकि जगह की कमी होती है और साथ ही साथ जगह की कीमत भी होती है। इसीलिए सीमित शब्दों में ही हम लोगों को घटनाओं के बारे में जानना पड़ता है। मानक भाषा, ये बहुत ही अच्छी बात है कि हम लोगों को समाचार पत्र में मानक भाषा, जिसे अंग्रेजी में स्टैंडर्ड लैंग्वेज कहते हैं, उसके बारे में जानकारी मिलती है। और अगर आप अपनी भाषा को सुधारना भी चाहते हैं तो न्यूज़पेपर एक सशक्त माध्यम साबित होता है। अंतिम बात, समाचार पत्र में केवल और केवल तथ्य होते हैं, अर्थात इसकी लेखन शैली कुछ इस तरीके से होती है कि इसमें अनर्गल बातों के लिए कोई स्थान होता ही नहीं है। इसमें केवल तथ्य, ओनली फैक्ट्स ही लिखे होते हैं। अब आते हैं हम लोग भाषा। देखिए, समाचार पत्र की जो भाषा होती है वो सीधी, सरल और प्रभावी होती है। इसमें मुहावरों का प्रयोग नहीं होता, लक्षणा, व्यंजना का प्रयोग बिल्कुल नहीं होता। सीधे और सरल तरीके से प्रभावी भाषा के साथ समाचार को प्रस्तुत किया जाता है। शब्द संख्या का विशेष ध्यान रखा जाता है, जैसा अभी हम लोगों ने पिछले स्लाइड में भी डिस्कशन किया। शब्द संख्या बहुत ही मायने रखती है, क्योंकि अगर शब्द संख्या बढ़ा दी जाए तो वो जगह ज़्यादा लेता है और दूसरे समाचार के लिए भी जगह कम पड़ जाती है, इसलिए शब्द संख्या का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। साथ ही साथ तथ्यों का समावेश अधिकाधिक होना चाहिए। जब भी कोई समाचार लिखा जाता है तो पत्रकार यही ध्यान में रखता है कि कितने अधिक तथ्यों का समावेश उसमें किया जा सके।
अब हम लोग आते हैं इसके खूबी और खामी पर, मेरिट्स और डिमेरिट्स। देखिए, मेरिट्स में देखते हैं तो इसमें स्थायित्व होता है, ड्यूरेबिलिटी होती है, आप इसे बहुत दिन तक सहेज कर रख सकते हैं। अगली खूबी इसमें यह है कि इन्हें आप धीरे-धीरे और सुविधा अनुसार पढ़ सकते हैं, अर्थात न्यूज़पेपर को आप धीरे-धीरे सुविधा अनुसार, अपनी सुविधा अनुसार पढ़ सकते हैं। इसे लंबे समय तक सुरक्षित भी रखा जा सकता है। इसकी भाषा मानक और अनुशासित होती है, अर्थात इसमें आपको अनर्गल भाषा, लोकल भाषा या कुछ भी ऐसी भाषा जो मान्य नहीं होती उसका प्रयोग आपको मिलेगा ही नहीं। तो ये इसकी कुछ खूबियां हैं। अब हम लोग आते हैं इसकी खामियों पर। देखिए, निरक्षरों के लिए मुद्रित माध्यम किसी काम के नहीं है। जो व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं है, एजुकेटेड नहीं है, लिटरेट नहीं है, उसके लिए ये जो मुद्रित माध्यम है, प्रिंट मीडिया, वो किसी काम का नहीं। इसकी और एक खामी है कि अखबार 24 घंटे में एक बार या साप्ताहिक पत्रिका सप्ताह में एक बार प्रकाशित होती है। तो इसमें क्या होता है कि अगर आज हम लोग कोई न्यूज़पेपर में न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली वो कल की घटना है। तो ये हम लोगों को 24 घंटे के बाद ही घटनाओं के बारे में जानकारी देती है। और अगर कोई साप्ताहिक पत्रिका है तो 7 दिनों के बाद। घटनाओं का सीमित शब्दों में ही वर्णन मिलता है। घटना बहुत बड़ी भी हुई होगी, ठीक है, लेकिन हम लोगों को उसके बारे में जानकारी बहुत ही सीमित शब्दों में मिलती है। ये इसकी कुछ खामियां हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा प्रिंट मीडिया के प्रकार, इतिहास, उसका छापाखाना, लेखन शैली, भाषा और खूबी खामी। अब हम लोग आ जाते हैं टेलीविज़न। देखिए, टेलीविज़न में जब हम लोग कोई न्यूज़ देखते हैं तो वो न्यूज़ हम लोगों को मुख्यतः सात चरणों में देखने को मिलता है, ठीक है। हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं ड्राई एंकर से। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना उचित समझता हूँ कि ये एंकर होता क्या है। देखिए, एंकर अर्थात उद्घोषक, जो समाचार हम लोगों को सुनाता है या सुनाती है उसको हम लोग एंकर कहते हैं। यहाँ जो एक महिला दिख रही है या यहाँ जो एक महिला दिख रही है, ये न्यूज़ एंकर है। न्यूज़ ये हम लोगों को वाचन करके सुनाती है। अच्छा, तो ड्राई एंकर किसे कहते हैं? देखिए, इसमें एंकर दर्शकों को रिपोर्टर से मिली जानकारियों के आधार पर सूचनाएं पहुंचाता है। अर्थात जब भी कोई एंकर किसी भी घटना के बारे में हम लोगों को केवल शब्दों के माध्यम से बताता है, ना ही उस घटना का कोई चित्र प्रस्तुत करता है, ना ही कोई वीडियो, ठीक है, वीडियो की जगह आप यहाँ विजुअल लिख दीजिए, ना ही कोई विजुअल प्रस्तुत करता है, केवल कहकर या वाचन करके हम लोगों को किसी घटना के बारे में बताता है, तो उसे हम लोग कहते हैं ड्राई एंकर।
अब हम लोग आते हैं फ़ोन इन पर। देखिए, फ़ोन इन क्या है, कहीं-कहीं इसे लाइन इन भी कहते हैं। ओके, देखिए, एंकर रिपोर्टर से फ़ोन पर बात करके सूचनाएँ दर्शकों तक पहुंचाता है। इसमें रिपोर्टर घटना वाली जगह पर मौजूद होता है और वहाँ से उसे जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ मिलती हैं वह दर्शकों को बताता है। आप लोगों ने ऐसा स्क्रीन ज़रूर कभी ना कभी देखा होगा कि एक एंकर होता है और उसके बगल में एक टेलीफोन या एक मोबाइल का इमेज होता है और ये दर्शाता है कि वो अपने संवाददाता जो घटनास्थल पर मौजूद है उससे बात कर रहा है ओवर टेलीफोन और सूचनाएँ हम लोगों तक पहुँचा रहा है। आपके मन में एक सामान्य सा प्रश्न उठ सकता है कि वो फ़ोन पर क्यों बातें कर रहा है, वो विजुअल्स क्यों नहीं दिखा रहा है, वो चित्र क्यों नहीं दिखा रहा है। तो देखिए, इंटरनेट की सुविधा हर जगह उपलब्ध नहीं होती। कहीं-कहीं ऐसे सिचुएशन भी हो जाते हैं जहाँ पर नेटवर्क बिल्कुल काम नहीं करता, बैंडविड्थ इतनी स्लो हो जाती है कि डेटा ट्रांसफ़र करना इक्वल टू इम्पॉसिबल हो जाता है। ऐसे में वो जो संवाददाता होता है वह घटना स्थल पर मौजूद होता है और फ़ोन के माध्यम से स्टूडियो में न्यूज़ के बारे में बता देता है। और जैसे ही वो जितना भी कवरेज किया हुआ होता है किसी ऐसी जगह पर आता है जहाँ पर उसको अच्छा बैंडविड्थ मिलता है या इंटरनेट कनेक्टिविटी बहुत अच्छी मिल जाती है, तो वो उस वीडियो को, उस विजुअल को ट्रांसमिट कर देता है। तब वो जाकर हम लोगों को उस घटना के चित्र या विजुअल्स दिखाते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं लाइव पर। देखिए, लाइव हम सबको पता है, हम लोग क्रिकेट मैच देखते हैं और यहाँ देखिए इस क्रिकेट मैच के दौरान यहाँ पर एक शब्द लिखा हुआ है L I V E live. तो लाइव कहने का मतलब हुआ घटना स्थल से सीधा प्रसारण। कहीं पर भी कुछ घटना हो रही है वहाँ पर से जब सीधा प्रसारण स्टूडियो में कर दिया जाता है या हमारे टीवी में आता है तो उसे ही हम लोग कहते हैं लाइव। ठीक है। अच्छा, इसके लिए मौके पर मौजूद रिपोर्टर और कैमरामैन ओबी वैन के जरिए घटना के बारे में सीधे दर्शकों को दिखाते हैं। आप लोगों ने एक ऐसी वैन जरूर देखी होगी, इसे कहते हैं ओबी वैन। ठीक है, ओबी। अब आपके दिमाग में ये सवाल उठ रहा होगा कि ओबी का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए, outside broadcast. Normally broadcasting studio से होती है, लेकिन जब ब्रॉडकास्टिंग स्टूडियो के बाहर होती है तो उसे कहते हैं आउटसाइड ब्रॉडकास्टिंग। और इस वैन में ये जो आप देख रहे हैं छोटा सा वीसेट लगा हुआ है, वो डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट होता है और डेटा बड़े ही हाई बैंडविड्थ में स्टूडियो में ट्रांसमिट कर देता है या सीधे जनता की टीवी पर या उसका लाइव प्रसारण कर देता है। इसीलिए इसे हम लोग कहते हैं ओबी वैन, इसे कहते हैं लाइव, घटनास्थल से सीधा प्रसारण। अब हम लोग आते हैं एंकर विजुअल पर। एंकर विजुअल क्या है? देखिए, जब घटना के दृश्य या विजुअल मिल जाते हैं तब उन दृश्यों के आधार पर खबर लिखी जाती है जो एंकर पढ़ता है। इस खबर की शुरुआत भी प्रारंभिक सूचना से ही होती है और बाद में कुछ वाक्यों के उपरांत प्राप्त दृश्य दिखाए जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि जब किसी घटना के विजुअल्स या वीडियो स्टूडियो में ऑलरेडी उपलब्ध हो चुके हैं तो उस वीडियो के आधार पर न्यूज़ लिखा जाता है। एंकर सबसे पहले उस घटना के बारे में दो चार वाक्यों से हम लोगों को रूबरू करवाता है और उसके बाद उसके विजुअल्स दिखाए जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ ये एंकर कुछ कह रहा है और इस कोरोना वायरस से जुड़े कुछ तथ्यों के बारे में यहाँ वीडियोस दिखाए जा रहे हैं और यहाँ पर भी देखिए कुछ वीडियोस, कुछ विजुअल्स दिखाए जा रहे हैं। इसे कहते हैं एंकर विजुअल। अब आते हैं हम लोग एंकर बाइट पर। देखिए, बाइट का मतलब होता है कथन। तकनीकी भाषा में बाइट का मतलब होता है कथन। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि टेलीविज़न में किसी भी खबर को पुष्ट करने के लिए किसी घटना की सूचना देने और उसके दृश्य दिखाने के साथ-साथ इस घटना के बारे में प्रत्यक्षदर्शियों, जिसे अंग्रेजी में आई विटनेस कहते हैं, या संबंधित व्यक्तियों का कथन दिखाकर और सुनाकर खबर को प्रामाणिकता प्रदान की जाती है। अर्थात कहीं कुछ घटना घटी तो वहां पर उपस्थित प्रत्यक्षदर्शियों से उस घटना के बारे में पूछताछ की जाती है, उनके विचार लिए जाते हैं और उसके बाद वो जो वार्तालाप है वो भी दिखाया जाता है। तो इससे घटना की प्रामाणिकता बढ़ जाती है और इसे ही कहते हैं एंकर बाइट। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं एक जर्नलिस्ट उपस्थित किसी व्यक्ति से पूछताछ कर रही है और इस स्थिति को कहते हैं एंकर बाइट। इसका उद्देश्य होता है कि घटना की प्रामाणिकता को बढ़ाया जाए। अब हम लोग आ जाते हैं एंकर पैकेज पर। देखिए, एंकर पैकेज कहने का मतलब ये होता है कि अगर किसी भी घटना की संपूर्ण जानकारी एंकर के पास उपस्थित है, जैसे घटना के दृश्य उपस्थित होंगे, बाइट अर्थात कथन प्रत्यक्षदर्शी से जो बातचीत हुई है, ग्राफिक्स या इमेज, अन्य सूचनाएं, सब कुछ उपलब्ध है और उसे व्यवस्थित ढंग से अर्थात उसे ऑर्गेनाइज्ड वे में जब दिखलाया जाता है एंकर के द्वारा, तो उसे ही हम लोग कहते हैं एंकर पैकेज। अब हम लोग आ जाते हैं फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज। हिंदी में इसे तड़ित समाचार भी कहते हैं। देखिए, एक एग्जाम्पल समझिए। मान लीजिए ये जो एक न्यूज़ एंकर है वो कोई न्यूज़ कह रही है, इसी बीच कुछ ऐसी खबर आ जाती है जो सचमुच आई कैची है या जो सचमुच ब्रेकिंग न्यूज़ है, तड़ित समाचार है, लोगों को उसके बारे में जानने में रुचि जागृत होगी। तो ऐसे में क्या होता है, ये जो अभी न्यूज़ कह रही है तत्काल तो उसे छोड़ नहीं सकती, इसीलिए ये जो न्यूज़ कह रही है वो कहती रहेगी और स्क्रीन के निचले स्क्रीन पर ब्रेकिंग न्यूज़ लिखकर उस न्यूज़ के कुछ मुख्य वाक्य को यहाँ पर बता दिया जाता है, जैसे गैस सिलेंडर ब्लास्ट होने से लगी आग। इससे क्या होता है कि जो दर्शक देख रहे होते हैं उनके दिमाग में आएगा अरे कहाँ आग लगी, कहाँ गैस सिलेंडर फटा, और जैसे ही ये एंकर जो न्यूज़ कह रही है वो समाप्त कर देगी तो फिर ये न्यूज़ एंकर इस घटना या इस समाचार के बारे में बताती है। इसे ही हम लोग कहते हैं ब्रेकिंग न्यूज़। तो इस तरीके से हम लोगों ने जो टेलीविज़न है उसके बारे में भी जाना। अब हम लोग आ जाते हैं इंटरनेट पर। इंटरनेट के बारे में हम लोग सभी बहुत अच्छे से जानते हैं कि इंटरनेट क्या है। अब हम लोग देखते हैं कि इंटरनेट पत्रकारिता क्या है। देखिए, इंटरनेट पत्रकारिता के बहुत सारे नाम हैं। आप इसे इंटरनेट पत्रकारिता कहिए, ऑनलाइन पत्रकारिता कहिए, साइबर पत्रकारिता कहिए या वेब पत्रकारिता कहिए, सब एक ही हैं। और सभी लोग आजकल इंटरनेट पे खबरें ढूंढते हैं, अपने आर्टिकल्स लिखते हैं और तरह-तरह के काम करते हैं और इसे ही हम लोग इंटरनेट पत्रकारिता कहते हैं। अब हम लोग आते हैं इंटरनेट पत्रकारिता के इतिहास के बारे में। तो देखिए, इंटरनेट पत्रकारिता के इतिहास को टोटल तीन चरणों में, तीन स्टेप्स में, तीन फेजेस में डिवाइड किया गया है, जिसका पहला दौर 1982 से उन्नीस सौ बानवे तक था, दूसरा दौर उन्नीस सौ तिरानवे से 2001 तक चला और तीसरे दौर की इंटरनेट पत्रकारिता 2002 से अब तक की है। और ये अभी तक का सबसे फास्टेस्ट दौर माना जाता है, क्योंकि इसी दौर में H T M L, hyper text markup language आई, इंटरनेट ईमेल आया, इंटरनेट एक्सप्लोरर, एक्सप्लोरर उस समय में चलने वाला एक ब्राउज़र हुआ करता था। आज के डेट में ये आउटडेटेड हो चुका है, क्रोम आ गया है और एज आ गया है, ये आउटडेटेड हो गया है। और उसी समय एक और चलता था नेटस्केप नेविगेटर, ये हम लोगों को ब्राउजिंग करने में बहुत मदद करता था। ये एक प्रकार का नेट ब्राउज़र था। तो नेटस्केप नेविगेटर, HTML और इसके साथ यूनिकोड फॉन्ट, इन सबने हिंदी पत्रकारिता को इंटरनेट पर रचने बसने में बहुत मदद की। तो ये था इंटरनेट पत्रकारिता का इतिहास। अब आ जाते हैं हम लोग हिंदी नेट संसार पर। देखिए, हिंदी नेट संसार अब कुछ ऐसा हो गया है ना कि लोगों के पास भले ही अखबार खरीदने के लिए पैसे तो हो, लेकिन पढ़ने के लिए समय नहीं होता। इसीलिए कुछ लोग इंटरनेट पत्रकारिता को ही तवज्जो देने लगे हैं। और अगर हम लोग आज पत्रकारिता की दृष्टि से देखें तो Times of India, Hindustan Times, Hindu, Indian Express, Tribune, Statesman, Pioneer, NDTV, Zee News, IBN, Aaj Tak और आउटलुक ऐसी साइटें हैं जो न्यूज़पेपर के रूप में भी आती है और ई न्यूज़पेपर के रूप में ई पत्रकारिता के रूप में इंटरनेट पर उपलब्ध है और अगर हम लोग चाहें तो वहाँ से भी न्यूज़ पढ़ सकते हैं। और ये बड़ा ही आरामदायक भी होता है, बड़ा ही, क्योंकि इसमें न्यूज़ जो है वो ज़रा जल्दी अपडेट हो जाते हैं, ठीक है। कुछ समाचार पत्र तो ऐसे हैं जो केवल इंटरनेट पर ही उपलब्ध है, जिसमें प्रभा साक्षी सबसे पहले आता है और प्रभा साक्षी का ई संस्करण ही हमेशा उपलब्ध रहता है। उसके बाद हिंदी की एक वेबसाइट है जो बहुत ही फेमस है और हिंदी की सबसे प्रथम वेबसाइट भी कही जा सकती है, उसका नाम है वेब दुनिया। तो इस तरीके से हम लोग जानते हैं कि हिंदी नेट संसार जो है आज बहुत ही बढ़ रहा है, फल रहा है, फूल रहा है। अब हम लोग आ जाते हैं खूबी और खामी पर। इंटरनेट की क्या-क्या खूबियाँ हैं और क्या-क्या खामियाँ। देखिए, खूबी तो बहुत है, जैसे इंटरनेट में जो न्यूज़ उपलब्ध होते हैं वो दृश्य भी होते हैं और प्रिंट भी होते हैं, अर्थात आप उसको देख भी सकते हैं, आप उसको पढ़ भी सकते हैं। वो ऑडियो न्यूज़ भी उपलब्ध होता है, श्रव्य भी, दोनों तीनों माध्यम उपलब्ध है। इसमें खबरें बड़ी तीव्र गति से पहुंचाई जाती है। अगर मैं आपको एक बात बताऊँ कि अगर आप किसी को ईमेल भेजते हैं तो विद इन तीन सेकेंड्स, केवल तीन सेकेंड्स में वो ईमेल दुनिया के किसी भी कोने में जा सकता है। खबरों के साथ साथ संवादों का आदान प्रदान भी संभव होता है। मान लीजिए हम लोग न्यूज़ तो देख रहे हैं, लेकिन हम लोगों की कुछ क्वेरीज है, हम लोग कुछ जानना चाहते हैं या किसी को कुछ बताना चाहते हैं, तो ये सुविधा भी इंटरनेट में उपलब्ध होती है। और इसमें खबरों का सत्यापन अर्थात ऑथेंटिसिटी आप तुरंत पता लगा सकते हैं कि ये सचमुच वैलिड या जेन्युइन न्यूज़ है या नहीं। खामी के बारे में अगर देखें तो यह बहुत ही खर्चीला माध्यम होता है। गरीबों तथा अनपढ़ों के लिए यह माध्यम किसी काम का नहीं। जो गरीब है वो अफोर्ड नहीं कर पाएँगे और जो अनपढ़ है वो कंप्यूटर और मोबाइल सही से ऑपरेट नहीं कर पाएँगे। हाँ, इसमें एक सबसे बड़ी समस्या है अश्लीलता, दुष्प्रचार भी फैलाए जाते हैं, अश्लीलता ऑप्शन। युवा पीढ़ी को अपडेट रखने की लत में दूसरे कामों से कट जाते हैं। देखिए, ये वेब कहने का मतलब होता है मकड़े का जाला। तो जैसे मकड़े के जाले में जाकर कोई फंस जाता है, वैसे ही ये क्या होता है कि यहाँ जो युवा पीढ़ी अपने आप को अपडेट रखने के चक्कर में घंटों घंटों इंटरनेट पर बैठे रहते हैं और सोसाइटी की दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ों से, एक्टिविटीज़ से वो कट जाते हैं। तो इस तरीके की खामियाँ इंटरनेट में हम लोग देखने को पाते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा इंटरनेट पत्रकारिता के बारे में, इतिहास के बारे में, हिंदी नेट संसार के बारे में, खूबी और खामी के बारे में। अब हम लोग आ जाते हैं सबसे अंतिम संचार माध्यम पर, जो है रेडियो। और रेडियो अपने समय में बहुत ही फेमस हुआ करता था, लेकिन आज के दौर में रेडियो समाचार की जो मांग है, डिमांड है, वो कम हो गई है। हालाँकि रेडियो जो है वो एक निश्चित फ्रीक्वेंसी पर काम करता है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूल पर, और ये केवल और केवल श्रव्य माध्यम है। आप इसे केवल सुन सकते हैं और अखबार की तरह आप इसमें लौट नहीं सकते। अर्थात अगर आप अखबार में कोई न्यूज़ पढ़ रहे हैं और अगर आपको नहीं समझ में आया तो वो पुनः आप पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें वो सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है। इसीलिए जब भी रेडियो समाचार लिखा जाता है तो वो उल्टा पिरामिड शैली स्टाइल में लिखा जाता है। इसमें जो वाचन करने वाले होते हैं उनका उच्चारण और उनकी आवाज़ बड़ी ही स्पष्ट होती है और कभी भी किसी भी न्यूज़ में ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं होता जो आम आदमी ना समझ पाए। सरल और सीधे शब्दों का प्रयोग होता है और हाँ, लंबे लंबे शब्दों का प्रयोग भी इसमें नहीं होता। जब न्यूज़ बताया जाता है तो किसी भी प्रकार का नेट साउंड या बाहरी आवाज़ इसमें नहीं आता। तो इस तरीके के कुछ बेनिफिट्स तो हम लोग इसमें देख ही लेते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने संचार माध्यम के चार मुख्य माध्यमों जैसे न्यूज़पेपर, टेलीविज़न, इंटरनेट और रेडियो के बारे में विशद जानकारी प्राप्त की। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।